Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सशस्त्र सीमा बल एसएसबी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स हेड कांस्टेबल पोस्ट के लिए जारी की गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे। साथ में फ्रेंड्स देखिए जो वैकेंसी है आपके यहाँ पर कांस्टेबल ट्रेड्समैन की, इसकी भी फ्रेंड्स जानकारी मैंने आपको पहले ही अवेलेबल करा दी है एसएसबी ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट 2023। इसमें फ्रेंड्स जो फॉर्म अप्लाई का वीडियो है वो फ्रेंड्स मैंने आपको पहले ही प्रोवाइड कर दिया है। तो आप फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाएंगे तो आपको फ्रेंड्स इसकी देखिए फुल जानकारी मिल जाएगी। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रोसेस बताई है कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे SSB Head Constable Recruitment 2023 के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए जो एसएसबी की नोटिफिकेशन है इसके लिए आप 18 जून 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अप्लाई करने से पहले एडवर्टाइजमेंट को जरूर पढ़ लें। यहाँ पर आपको वैकेंसीज की देखिए डिटेल्स मिल जाती है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कितनी कितनी वैकेंसीज किस पोस्ट में है। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इसकी जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो भी देखिए आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई यहाँ पर करना चाहते हैं वो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक ऑप्शन है रजिस्टर का, तो आपको रजिस्टर टैब पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले पोस्ट सेलेक्ट करनी होगी, आप इनमें से किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। अप्लाई करने से पहले जैसे मैंने कहा कि आप यहाँ पर जो भी आपको जानकारी दी गई है, आप जो भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल है, एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं, आप उस पोस्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर उसकी क्वालिफिकेशन आपको देखिए यहाँ पर भी शो हो जाती है। इसके बाद आपको यहाँ पर देना है नाम, इसके बाद आपको मिडिल नेम एंड आपका लास्ट नेम देना है। आपका फादर नेम क्या है वो आपको यहाँ प्रोवाइड करना है, आपका मदर नेम आपको प्रोवाइड करना होगा। यहाँ से फ्रेंड्स आप कैलेंडर पर क्लिक करेंगे, आपकी फ्रेंड्स जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे, आपका एज क्राइटेरिया काउंट होकर आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है, आपको आपकी नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है, रिलीजन सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद सेलेक्ट करनी है आपको आपकी कैटेगरी। तो जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कीजिए, ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस सेलेक्ट कीजिए, ओबीसी, एससी, एसटी आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए अभी सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड नहीं है, सबमिट करना होगा आपको रिलेवेंट सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय पर, ये आपके पास होना चाहिए। अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट है तो आपको 5 साल की, अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में 3 साल की छूट मिल जाती है।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आप जो एक कम्युनिटी आपको दी गई है इनसे आप बिलोंग करते हैं तो यस कर सकते हैं और उस कम्युनिटी की जानकारी आपको देनी होगी। Certificate number, date of issue, issuing authority क्या है, अथॉरिटी क्या होती है, एसडीएम तहसीलदार जिसने भी जारी किया है उसकी जानकारी आपको देनी है, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। जम्मू एंड कश्मीर का इस समय के दौरान के अगर आप निवासी थे तो आप यस कर सकते हैं और आपका जो सर्टिफिकेट होगा उसकी जानकारी आपको देनी होगी, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। अगर आप दंगों के अफेक्टेड हैं 1984 के और 2002 के तो आप यस कर सकते हैं और उसका जो विक्टिम का जो आपके पास सर्टिफिकेट होगा उसकी जानकारी आप देंगे, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन है तो यस कर सकते हैं। Date of enrolment, date of retirement देंगे, मेडिकल कैटेगरी आपकी क्या है, आपका रीजन क्या है, रिलीज का, डिस्चार्ज का और क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको देनी होगी, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है 3 साल की कंटिन्यूस सर्विस में सेंट्रल गवर्नमेंट में तो आप अपनी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। कोई भी एक वैलिड आईडी प्रूफ आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मल्टीपल आईडी प्रूफ आपको दिए गए हैं, कोई भी आईडी प्रूफ सेलेक्ट कीजिए, उस आईडी प्रूफ का नंबर, आइडेंटिफिकेशन मार्क क्या होता है तो कोई भी कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान आपके चेहरे, हाथ, पैर पर है जो कि विजिबल हो, उसकी जानकारी आप दे सकते हैं, नहीं तो आप नो मार्क की एंट्री करेंगे। आपका मोबाइल नंबर क्या है वो आपको देना है, आपकी active and valid mail ID आपको देनी होगी। नीचे आता है मेन ऑप्शन जो कि है क्वालिफिकेशन का। यहाँ पर देखिए मैंडेटरी ओनली 10th ही आपको दिया गया है, पर आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है जो भी उस पोस्ट के लिए मैंडेटरी है, जैसे 10th यहाँ पर पास आउट आपका रिक्वायर्ड है, या आप इसमें देखिए 2 साल का तो एक्सपीरियंस हो, 1 साल का सर्टिफिकेट हो और 1 साल का एक्सपीरियंस हो, या 2 साल का आपके पास डिप्लोमा हो तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर भी ऐसे सेम आपको यही प्रोसेस दी गई है, यहाँ पर भी यही प्रोसेस दी गई है, तो आप यहाँ पर चेक कर लेंगे। जैसे इंटरमीडिएट आपका पास आउट होना जरूरी है साइंस में, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स आपके पास हो, और 3 साल का डिप्लोमा अगर आपके पास है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। या तो आप इंटरमीडिएट पास आउट हो या आपके पास 3 साल का डिप्लोमा हो तो आप इसमें एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। तो ये जानकारी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दी गई है। अब जैसे सबसे पहले है मैट्रिकुलेशन, तो बोर्ड का नाम, आपका ईयर ऑफ पासिंग, आपका रोल नंबर, आपका सर्टिफिकेट नंबर, आपका फ्रेंड्स डेट ऑफ इशू क्या है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है, तो आप डेट ऑफ इशू यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे और डेट ऑफ प्रूफ जो इशू है वो फ्रेंड्स आपके सर्टिफिकेट पर मेंशन होता है। सब्जेक्ट में फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए आपकी जो भी सब्जेक्ट्स रही हैं आप इस तरह से आपकी सब्जेक्ट्स की एंट्री कर सकते हैं। आपको आपके पास जो भी सब्जेक्ट रही है वो आप यहाँ पर एंट्री कर देंगे। इसके बाद आपकी परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है वो आपको देना होगा। अब यहाँ पर है देखिए 10+2 और आपका डिप्लोमा। अब 10+2 आपके पास है या डिप्लोमा आपके पास है, इनमें से कोई भी आपके पास है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए 10+2 आप एंट्री करते हैं तो आप बोर्ड का नाम देंगे, आप यहाँ पर आपका ईयर ऑफ पासिंग देंगे, आप यहाँ पर रोल नंबर देंगे और आपका सर्टिफिकेट नंबर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो डेट ऑफ इशू है वो आपको इस कैलेंडर पर जाना है और आपका जो डेट ऑफ इशू है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा।
इसके बाद सब्जेक्ट आपको चूज करनी है, देखिए साइंस एंड बायोलॉजी या फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, आपके पास कौन सा है जो सब्जेक्ट है और आपके फ्रेंड्स परसेंटेज क्या है वो आपको देनी है। अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आपका फ्रेंड्स बोर्ड का नाम, आपका ईयर ऑफ पासिंग, आपका रोल नंबर, आपका सर्टिफिकेट नंबर, आपका डेट ऑफ इशू और इसके बाद फ्रेंड्स सब्जेक्ट इनमें से कौन सी है आपके पास वो आपको देनी है और आपकी परसेंटेज क्या है वो आपको देना होगा। ये एंट्री करने के बाद जो भी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो एंट्री करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एड्रेस मिलता है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर अपने विलेज का नाम देंगे। इसके बाद आपके पोस्ट ऑफिस का नाम आपको देना है, तहसील का नाम आपको देना है, पुलिस स्टेशन का नाम आपको देना है, आपका स्टेट कौन सा है, इसके अलावा आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपका पिन कोड क्या है, ये आप देंगे। ये आपका परमानेंट एड्रेस है और ये है आपका कॉरस्पॉन्डेंस। परमानेंट होता है जहाँ के आपके डॉक्यूमेंट्स हैं और कॉरस्पॉन्डेंस जहाँ पर आप प्रेजेंट में रहते हैं। अब ये एड्रेस है तो सेम हो सकते हैं या फ्रेंड्स ये अलग अलग हो सकते हैं। अगर ये सेम है तो फ्रेंड्स आप यस करेंगे, अलग अलग है तो आप नो पर एंट्री करके अलग अलग एंट्री कर देंगे। आपको आपके क्रिमिनल केस के लिए और आपको कभी एग्जाम देने से मना किया गया है, इसके लिए आप डिक्लेरेशन देंगे तो आप डिक्लेयर यहाँ पर कर सकते हैं। पासवर्ड आपको बनाना है, कैसा भी पासवर्ड आप बनाइए, सिक्स कैरेक्टर का होना चाहिए और पासवर्ड आपको याद रहे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद आप इसे यहाँ से डिक्लेयर करेंगे, डिक्लेयर करने के बाद ही यहाँ से आप इसे प्रोसीड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए प्रीव्यू सेक्शन है, प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक करें। अगर आपको देखिए लगता है गलती हो गई है तो आप एडिट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। आपको फ्रेंड दो बार पूछेगा कि आप यहाँ पर वेरीफाई इस डिटेल को करते हैं, आप इसे ओके करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। फोटोग्राफ का देखिए आपको स्पेसिफिकेशन दिया गया है, तो ऐसे ही फोटो आपकी होनी चाहिए। फोटोग्राफ छह महीने ज़्यादा पुरानी आपकी ना हो। सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं, तो सिर्फ दो ही डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अभी रिक्वायर्ड किए गए हैं, जो कि है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। ये आपको जेपीजी फॉर्मेट में फ्रेंड्स अपलोड करने होंगे और जो सिग्नेचर है वो ब्लैक या ब्लू इंक पेन से आपको यहाँ पर करके अपलोड करने हैं। साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, इससे कम साइज में ही आप अपनी फोटो एंड साइन को यहाँ पर अपलोड करने वाले हैं। तो friends photo and sign upload करने के बाद अब आपका देखिए फ्रेंड जो फाइनल स्टेप है वो आपके यहाँ पर है प्रिंट एक्नॉलेजमेंट का, मतलब आपके प्रिंट आउट का। तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसे आप सेव करके अपने पास रख लेंगे फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अगर आपका पेमेंट लगता है उस कंडीशन में आपको पेमेंट भी करना होगा और पेमेंट आप किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से कर सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स जब पेमेंट आपका वेरीफाई हो जाएगा इसके बाद ही फ्रेंड्स आप अपना जो प्रिंट आउट है वो सेव करके अपने पास रख पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो जानकारी है वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है कैसे आप SSB Head Constable का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ में ट्रेड्समैन का भी ऑनलाइन फॉर्म आप चेक कर सकते हैं कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। दोनों ही जानकारी मैंने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी है Jobrasta डॉट कॉम पर। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.